Hello guys, welcome back to our channel. My name is Sonam Chauhan. तो आज हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे फिफ्थ सेमेस्टर के सिलेबस के बारे में। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको यहाँ पे बता दूँ, आपके फिफ्थ सेमेस्टर में दो बुक लगी हुई है, जिनमें से हम दोनों ही बुकों का जो सिलेबस है यूनिट वाइज वो सारा डिस्कस करेंगे और जल्दी से क्लासेस जो है वो भी स्टार्ट करने वाले हैं। ठीक है, कुछ टॉपिक्स तो आपको ऑलरेडी हमारे चैनल पर मिल जाएंगे, जैसे यूके, यूएसए और स्विट्जरलैंड के कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड काफ़ी सारे ऐसे टॉपिक्स हैं जो अवेलेबल है, लेकिन फिर से जब हम रीस्टार्ट करने वाले हैं तो सब कुछ नए तरीके से होगा। ठीक है, इंग्लिश और हिंदी दोनों ही लैंग्वेज में। तो इसमें आपका जो पहला मतलब दो पेपर है, उसमें फर्स्ट पेपर की हम बात कर रहे हैं कंपैरेटिव गवर्नमेंट एंड पॉलिटिक्स, जिसमें UK, USA, Switzerland and China, इन सभी कंट्री के बारे में आपको यहाँ पे स्टडी करना होता है। और वन बाय वन करके हम यूनिट में डिस्कस करने ही वाले हैं कि आपको इन कंट्री के बारे में एक्चुअल में क्या-क्या स्टडी करना है। ठीक है, तो पहली बुक जो फिफ्थ सेमेस्टर में है आपकी comparative government and politics, UK, USA, Switzerland and China. तो इसमें आपको अगर मैं कोर्स कोड बताऊं तो A zero six zero five zero one T, T का मतलब होता है थ्योरी। ठीक है, इसके बाद हाँ एक चीज़ और है कि आपका फिफ्थ सेमेस्टर में प्रैक्टिकल है, क्योंकि आपका फोर्थ सेमेस्टर में नहीं था, बट अब फिफ्थ सेमेस्टर में आपका प्रैक्टिकल है प्लस प्रोजेक्ट है। अब ये आपके कॉलेज पर डिपेंड करता है कि वो प्रैक्टिकल या प्रोजेक्ट को कंबाइन किस तरीके से कराता है, लेकिन मेरी आपको बताने की जो जिम्मेदारी थी वो थी, वो मैंने बता दिया। बाकी आपके कॉलेज पर डिपेंड करता है कि वो किस तरीके से उसको शॉर्ट आउट कराता है। ठीक है, तो अब चलिए चलते हैं यूनिट नंबर फर्स्ट पे। यूनिट फर्स्ट में क्या आप, आपको डिस्कस करना है, मतलब स्टडी करना है, nature, scope, approach and utility of comparative study of politics. यानी कि जो कंपैरेटिव स्टडी है, जो कंपैरेटिव पॉलिटिक्स है, तुलनात्मक जो राजनीतिक अध्ययन है, उसका नेचर कैसा है, उसका स्कोप यानी कि उसका क्षेत्र कैसा है, approach and utility of comparative, मतलब पूरा तुलनात्मक अध्ययन का जो अप्रोच है, जो उसके अध्ययन है, उसके बारे में इसमें आपको फर्स्ट यूनिट में स्टडी करने को मिलता है। फर्स्ट यूनिट में सिर्फ वही चीज़ें आपको स्टडी करनी होती है जो उस सब्जेक्ट्स का बेस होता है। ठीक है, जैसे कंपैरेटिव गवर्नमेंट एंड पॉलिटिक्स जब आप करते हो तो उसमें उसका नेचर कैसा है, उसकी अप्रोच कैसी है, कैसे वो डेवलप हुआ, और बाकी थिंकर्स के बारे में उसमें फर्स्ट चैप्टर में या फर्स्ट यूनिट में उसको कंप्लीट किया जाता है। इसके बाद फर्स्ट यूनिट में ही आप एक और चीज़ इसमें स्टडी करते हो, धर्म and the idea of धर्म राज्य, यानी कि धर्म राज्य के बारे में पढ़ते हैं। इसके कॉन्सेप्ट भी हम अपनी क्लासेस में डिस्कस कराएंगे। ठीक है, सेकंड यूनिट की तरफ चलते हैं। तो सेकंड यूनिट में capitalism and the idea of liberal democracy, यानी कि पूंजीवाद के बारे में आपको पढ़ने को मिलेगा, और जो लिबरल डेमो, जो उदारवादी लोकतंत्र है, उसमें आ, क्या कैसे कैसे विचार हैं, वो सब आपको उसमें पढ़ने को मिलेगा। ठीक है, क्या है लिबरल डेमो डेमोक्रेसी तो हम पढ़ते आ रहे हैं, लेकिन एक्चुअल में डेमोक्रेसी भी काफ़ी सारे टाइप्स हैं, जैसे इसमें से एक है लिबरल डेमोक्रेसी। थर्ड यूनिट में socialism and the worker of socialist state, यानी कि समाजवादी के बारे में आप पढ़ो, समाजवाद क्या है और उसके एक्चुअल में जो सोशलिस्ट स्टेट होते हैं उनके इसमें क्या कार्य, जो समाजवादी राज्य होते हैं उनके कौन कौन से फंक्शन, कौन कौन से काम होते हैं, ये आप इस यूनिट में कंप्लीट करते हो, ठीक है। इसके बाद यूनिट फोर्थ आती है decolonisation, political development, political culture, यानी कि जो औपनिवेश जो औपनिवेशिक है या फिर जो राजनीतिक विकास विकास है या फिर जो राजनीतिक संस्कृति है उसके बारे में इसमें यूनिट फोर्थ में डिस्कस करने का मैटर बनता है। इसके बाद नेक्स्ट फिफ्थ यूनिट में आप देखिए salient feature of British constitution and examination of the relationship between the executive and the legislature and role of judiciary in UK. यानी कि फिफ्थ यूनिट आपको कवर कर, करनी होती है पूरी यूके गवर्नमेंट, पूरे यूके पॉलिटिकल सिस्टम के बारे में, जिसमें आप पढ़ते हो कि ब्रिटिश का जो कॉन्स्टिट्यूशन है, यूके का जो एक्चुअल में संविधान है वो कैसा है, उसके फीचर्स कौन-कौन से हैं, कैसे वह कब बना, कितने आर्टिकल्स हैं, ये सारी चीज़ें इसमें आप पढ़ोगे। इसके साथ साथ ही काफ़ी सारे ऐसे रिलेशनशिप है बिटवीन द एग्जीक्यूटिव, यानी कि उसकी जो व्यवस्थापिका है, जो न्यायपालिका है, जो एक कार्यपालिका, वो किस तरीके से यूके में काम करती है, ठीक है। आपने फर्स्ट सेमेस्टर में अच्छे तरीके से इन चीज़ों को रीड किया होगा, स्टडी किया होगा, तो बेसिक सी बात है एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी, लेजिस्लेटिव, तो ये तो ज़्यादा आपको इसमें एक्सप्लेन करने की ज़रूरत ही नहीं है। लेकिन हाँ, यूके में किस तरीके से आ, काम करती है, यूके का क्या प्रोसीजर है, वो इस वाले आ, जब हम इस यूनिट को कंप्लीट करेंगे तब करेंगे, ठीक है। वैसे भी मैं आपको बता दूं तो यहाँ पे चैनल पे ऑलरेडी यूके का जो काफ़ी सारे लेक्चर्स हैं जो अवेलेबल है, तो आप ऑलरेडी पहले से जा कर के देख सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में काफ़ी सारे लिंक हैं, आप देख सकते हैं आराम से जा कर के। चैनल पर स्क्रॉल करोगे तो एक प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी, ठीक है। यूके, यूएसए, फ्रांस और स्विट्जरलैंड, चार जो कंट्री है उनको हमने थोड़ा थोड़ा करके कवर किया हुआ है, लेकिन जो इम्पोर्टेंट है वो आपको चैप्टर्स में मिल जाएंगे। बाकी जब री स्टार्टिंग होगी इन चैप्टर्स की, वो तो आपको कवर इसमें हम करा ही देंगे, ठीक है। इसके बाद सिक्स यूनिट पे चलते हैं, जिसमें essential features of the constitution of USA. तो नेक्स्ट यूनिट जो होगी वो आपकी यूके के बाद में यूएसए के बारे में सेम वही टॉपिक आपको उसमें स्टडी करने होते हैं कि composition, powers and function of executive, legislature and judiciary in USA. तो यूएसए का पूरा का पूरा पूरा जो पॉलिटिकल सिस्टम है वो आपको इसमें स्टडी करना होता है कि यूके जो यूएसए है, जो अमेरिका है, उसके कॉन्स्टिट्यूशन कैसा है, उसका संविधान कब बना, उसके जो विशेषता है संविधान की वो कौन-कौन सी है, और साथ में उसके पावर, फंक्शन, एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेटिव, ठीक है, जुडिशरी सिस्टम, तो ये सब आपको उसमें पढ़ना होता है। नेक्स्ट यूनिट यानी कि यूनिट सेवन पर चलते हैं। यूनिट सेवन में इस एसेंशियल फीचर ऑफ वियतनाम है, constitutions, legislature, executive, judiciary, Vietnam communist party, ठीक है। तो इसमें आपको पढ़ने को मिलता है कि essential features of Vietnam, Vietnam के कौन कौन से उसमें फीचर्स हैं, ठीक है, उसके कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में, और साथ में उसके लेजिस्लेचर, उसकी एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी, यानी कि वहाँ पर किस तरीके से कानून बनते हैं, कैसे उनको एग्जीक्यूट किया जाता है और कैसे रूल रेगुलेशन है, कैसे जुडिशरी सिस्टम है, और कम्युनिस्ट पार्टी जो मेन वियतनाम में माने जाते हैं उनके बारे में आपको पढ़ने को यहाँ पर मिलेगा, ठीक है। देखिए, किसी भी कंट्री के बारे में जब आप स्टडी करते हो तो उसके जो पॉलिटिकल सिस्टम जब हम स्टडी करते हैं तो हम लेजिस्लेचर, जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव तीनों ही बॉडीज़ के बारे में अध्ययन हमें करना पड़ता है। हमें एक्चुअल में तभी जा कर के पता लगता है कि किसी भी कंट्री में किस तरह का पॉलिटिकल सिस्टम क्रिएट किया गया है। And then last unit, unit number आठ। तो यूनिट नंबर आठ में आपको क्या स्टडी करने को मिलेगा? Plural executive, direct democracy, referendum initiative, the administrative system of Switzerland. तो आप इसमें स्विट्जरलैंड के बारे में पढ़ेंगे, स्विट्जरलैंड में प्लूरल एग्जीक्यूटिव किस तरीके से काम करता है, डायरेक्ट डेमोक्रेसी जो इसका मेन एग्जाम्पल के रूप में स्विट्जरलैंड को माना जाता है, ठीक है, कि किसी भी कंट्री में डायरेक्ट डेमोक्रेसी नहीं है। एक्चुअल में क्या डायरेक्ट डेमोक्रेसी का मीनिंग्स क्या है ये आ, वैसे तो मैं आपको बताऊँ तो चैनल पर स्विट्जरलैंड की जो प्लेलिस्ट है उसमें आपको मिल जाएगा, लेकिन फिर भी जब हम क्लासेस स्टार्ट करेंगे तो उसमें हम क्लियर आउट कर ही देंगे। लेकिन अगर आप थोड़ा सा भी इसके बारे में जानते हैं नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि डायरेक्ट डेमोक्रेसी का मीनिंग्स क्या होता है। तो स्विट्जरलैंड के बारे में सारा पूरा इसका एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम हम इसमें स्टडी करने वाले हैं, ठीक है। यहाँ तक किसी को कुछ आ, कुछ पूछना तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ सकते हैं, बाकी कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली। और हम पूरी कोशिश करते हैं कि एग्ज़ाम तक ये सारी चीज़ें कवर होती चली जाए, लेकिन फिर भी हमें कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो बेसिक बेसिक नोट्स है वो निकालते रहते हैं वीडियो के ज़रिए, ठीक है। तो ये तो था पूरा कंपैरेटिव गवर्नमेंट्स के बारे में, जिसमें आप चार या चार पांच ऐसे कंट्रीज हैं जिनके कॉन्स्टिट्यूशन, पॉलिटिकल सिस्टम के बारे में पढ़ेंगे, पूरे एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम के बारे में पढ़ेंगे। अब हम दूसरी बुक्स की बात करते हैं जिसका नाम है प्रिंसिपल्स ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। और अगर मैं कोर्स कोड आपको बताऊँ तो A zero six zero five zero two T का मतलब वही थ्योरी होता है, ठीक है। प्रैक्टिकल की एक इंडिविजुअल वीडियोज़ अलग करके बना देंगे, क्योंकि इसमें मिक्स नहीं करना चाहते, ये सारी थ्योरी की ही आपकी। तो प्रिंसिपल्स ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, तो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का मैं आपको स्टार्ट करने से पहले बता दूं, इसकी भी कुछ वीडियोस अवेलेबल है चैनल पर, तो अगर आप स्टार्टिंग से देखना चाहते हो तो वो भी आप अपने देख सकते हो। लेकिन लैंग्वेज का इशू है तो हम दोनों लैंग्वेज के साथ जब इस, इसको स्टार्ट करेंगे तब आप उसको अटेंड कर लेना, ठीक है। तो यूनिट फर्स्ट में वो ही है, स्टार्टिंग में जब भी आप किसी बुक्स को स्टार्ट करते हो तो बुक्स की meaning, nature, scope, significance and evolution of public administration, कुछ भी आप पढ़ोगे तो स्टार्टिंग में उसके मीनिंग और नेचर के बारे में आपको स्टडी करना होता है। दूसरी नोट में आप देखो theories, organisation, scientific management, classical, bureaucratic, human relation, decision making, ecological, principles of organisation. तो यहाँ पे पूरे संगठन की जो थ्योरीज है उसके बारे में आपको यहाँ पे स्टडी करनी होती है कि भाई कैसे उसका मैनेजमेंट होता है, साइंटिफिक मैनेजमेंट क्या होता है, क्लासिकल ब्यूरोक्रेटिक क्या होता है, ह्यूमन रिलेशन क्या कैसे होते हैं, डिसीजन मेकिंग किस तरीके से किया जाता है, जो निर्णय बनाने की क्षमता है वो किस तरीके से होती है, वो सारी आप यूनिट सेकंड में स्टडी करते हो। उसके बाद थर्ड यूनिट देखिए, chief executive, types and functions, line staff, auxiliary agency, department, public corporation, board and commission, independent regulatory commission. तो थर्ड यूनिट में आप चीफ एग्जीक्यूटिव यानी कि मुख्य कार्यपालिका के बारे में पढ़ते हो कि मुख्य कार्यपालिका किस तरीके से काम करती है, टाइप्स एंड फंक्शन उसके कौन कौन से, कितने प्रकार की है, कौन कौन से उसके काम है, line staff agency, auxiliary agency क्या होती है, डिपार्टमेंट है, पूरे डिपार्टमेंट के बारे में पढ़ते हो, ठीक है। स्टाफ किस तरीके से काम करता है, लाइंस क्या होती है और पब्लिक कॉरपोरेशन किस तरीके से काम करते हैं, ये सब नाम आपने देखो सुने भी होंगे, ठीक है। तो आप इसमें स्टडी करते हो। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का मतलब होता है लोक प्रशासन, यानी कि जहाँ पे जनता का प्रशासन होता है, जिसमें D M, S D M, total पूरा ब्यूरोक्रेसी सिस्टम आता है, उसमें हर तरीके के मिनिस्टर्स, हर तरीके के अधिकारी आते हैं और पूरा एग्जीक्यूटिव फॉर्म आता है, चीफ एग्जीक्यूटिव फॉर्म आता है, वो किस तरीके से काम करता है, ये पूरा ही पूरा पेपर आपको यही सिखाता है। नेक्स्ट यूनिट, यूनिट नंबर फोर्थ में है concept of budget, formation, execution of budget, account and audit. तो बजट के बारे में, और बजट यानी कि किसी भी स्टेट या किसी भी प्रशासन को चलाने के लिए बजट का क्या प्रोसेस होता है, किस तरीके से बजट को क्रिएट किया जाता है, फॉर्मेशन कैसे होता है, उसका ऑडिट, उसका अकाउंट, ये सब इसके अंदर आपको स्टडी करना होता है। इसके बाद नेक्स्ट यूनिट है unit number fifth, administrative law, यानी कि प्रशासनिक जो कानून होते हैं उनके बारे में पढ़ना होता है। इसके बाद डेलीगेटेड लेजिस्लेशन, यानी कि जो जो कानून होते हैं उनको कैसे डेलीगेट किया जाता है, एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल्स, ठीक है, कुछ ऐसे एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल्स होते हैं उनके बारे में भी इसमें पढ़ने को मिलेगा। कुछ चीज़ें तो ऐसी लग रही होगी कि आपने पहले भी इनको देखा है, सुना है और पढ़ा भी होगा शायद, लेकिन कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जो आप पहली बार इसको सुन रहे हैं, पढ़ रहे हैं, देख रहे हैं। तो जब क्लासेस स्टार्ट होंगी वन बाय वन करके सारी चीज़ें आपकी क्लियर आउट होती चली जाएंगी। नेक्स्ट यूनिट में देखिए यूनिट नंबर सिक्स, जो कि न्यू पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन यानी कि नवीन लोक प्रशासन के बारे में है, जिसमें new public management, new public service approach, good governance यानी कि एक अच्छे लोक प्रशासन। तो नया लोक प्रशासन क्या होता है, तो उसमें कुछ यही होता है कि जो नॉर्मल पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन है उसमें कुछ अगर कुछ कमियां हैं, कुछ बुराइयां हैं, कुछ रह गया है, तो उसकी जगह पर कुछ नए मॉडर्नाइजेशन के तरीके से कुछ नवीनीकरण होता है, जिसको न्यू पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का नाम दिया गया है। बाकी इसमें गुड गवर्नेंस के बारे में पढ़ेंगे, एक अच्छा, एक अच्छी सरकार या कुशल सरकार ये क्या होती है, ठीक है, कुशल शासन क्या होता है। इसके बाद नेक्स्ट है unit number seven. Unit number seven में क्या पढ़ेंगे, development administration, comparative public administration, ठीक है। डेवलपमेंट है ये विकसित जो लोग, विकसित प्रशासन है वो क्या है, और तुलनात्मक लोक प्रशासन किसको बोला जाता है, इसके बारे में आपको उसमें डिस्कस करना होता है, मतलब स्टडी करना होता है। इसके बाद नेक्स्ट और लास्ट यूनिट यूनिट नंबर आठ, तो उसमें है evolution of Indian administration and ancient, medieval and modern. तो पब्लिक जो इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन है, जो भारतीय प्रशासन है, उसके कुछ मूल्यांकन के बारे में थोड़ा सा आपको उसमें स्टडी करना होता है, जिसका एंशिएंट बेस पे भी स्टडी करने को मिलता है आपको, मिडिवल एज पे भी स्टडी करने को मिलता है और मॉडर्न एज पे भी, ठीक है। तो ये कम्प्लीटली इस वाली जो बुक्स हैं इसमें पूरा आप एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम पढ़ते हो, उसकी बेसिक से लेकर के सारे टॉपिक कवर करते हुए एंड then last तक, ठीक है। तो आठ आठ यूनिट में कवर होता है। इसकी जो इम्पोर्टेंट बुक है वो मैं इंडिविजुअल वीडियोस प्रोवाइड करा दूँगी। इसमें सिर्फ और सिर्फ हम बुक्स के बारे में ही बात करेंगे, हिंदी और इंग्लिश दोनों ही स्टूडेंट के लिए मैं इसको कराऊंगी, ठीक है। अभी तक हम जो सिलेबस है वो डिस्कस कर चुके हैं। तो आपका फिफ्थ सेमेस्टर में दो किताबें के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि जो भी अपडेट आए उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे और आप उसे अटेंड कर पाए, ठीक है। नीचे डिस्क्रिप्शन में कुछ सोशल मीडिया लिंक्स है, उसको जाकर के और क्लिक कर लेना, फॉलो कर लेना, ठीक है। इंस्टाग्राम है, टेलीग्राम है। टेलीग्राम पर नॉर्मली हम जो पीडीएफ है, नोट्स है वो प्रोवाइड कराते रहते हैं, ठीक है। मतलब क्लास होगी उसकी जो भी पीडीएफ होगी वो वहाँ पे टेलीग्राम पर प्रोवाइड होगी और sonam chauhan पॉलिटी के नाम से टेलीग्राम ग्रुप पे जाकर के ज्वाइन कर सकते हो, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। बाकी इंस्टाग्राम चैनल है, इंस्टाग्राम पे जाकर के फॉलो कर सकते हो, क्योंकि ऐसा होता है ना कि भाई यूट्यूब आप परमानेंटली ना भी चलाते हो, अब अगर आप इंस्टाग्राम पे स्टोरी देख रहे हो तो उसके ज़रिए आप तक जो अपडेट है वो पहुंच जाती है, ठीक है। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, या फिर चौहान सोनू 99 ऑफिशियल के नाम से इंस्टाग्राम आईडी है, जाकर के चेकआउट कर सकते हो। सो मिलते हैं नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ में नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।